आपके पास vivo y200 है, 200 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप Aod की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, always on display कैसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इसके लिए सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा और यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। स्क्रॉल कर लेंगे और इसके बाद always on display पे क्लिक कर लेंगे, इसे ऑन कर देंगे। अब always on display ये रहा Aod, आपका जो भी डिजिटल क्लॉक वगैरह आपको चेंज करना है वो चेंज कर लेंगे। ऐसे करके ऑप्शंस आ जाएंगे, देख सकते हैं अलग अलग हैं। और यहाँ पे कलर वगैरह भी आ जाते हैं, लेकिन मैं डिफ़ॉल्ट रहने दूँगी, ये कूल लगता है। और बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, बैकग्राउंड यहाँ से आप चेंज कर लेंगे, इसके साथ अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पे ये सब भी यूज़ कर सकते हैं इस टाइप से, ठीक है। और ये वाले क्लॉक हो गए, और भी ऑप्शंस हैं, इनमें से ऐड ऑन कर सकते हैं, लेकिन मैं यही रहने दूंगी। और यहाँ पे ना जो डाउन-, डाउनलोड का ऑप्शन है, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो डाउनलोड मोर पे जाके आप Aod डाउनलोड कर सकते हैं, थीम से भी जाके। जैसे कि अभी फ़िलहाल के लिए मैंने ये सेट कर दिया है और यहाँ पे जब मैं स्क्रीन को ऑफ़ रखूँगी ना तो ऑफ़ स्क्रीन पे ऐसे करके Aod शो करेगा। और अगर जैसे पिक्चर वगैरह चेंज करनी है तो इसके लिए आप यहाँ पे जो थीम का ऑप्शन है, थीम पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको always on display का ऑप्शन मिल जाएगा। ये लोड हो रहा है, वेट कर लेंगे। तो ऐसे करके पिक्चर्स भी शो हो जाती हैं। आप चाहो तो इनको भी लगा सकते हैं, लेकिन इसके लिए प्राइस लगेगा। और जो फ्री वाले हैं, फ्री वाला आपको वहीं पे ही मिल जाएगा। और बाकी यहाँ पे अगर लिखेंगे ना, अगर मिलेगा फ्री वाला तो ये देख सकते हैं और भी हैं यहाँ पे फ्री वाले, इनको आप सेट कर सकते हैं। तो जैसे कि ये वाला कर लिया, डाउनलोड पे क्लिक किया, अप्लाई पे क्लिक कर लिया, अप्लाइड हो चुका है सक्सेसफुली। अब यहाँ पे पहले क्या आ रहा था आपका, जो दूसरा पिक्चर आ रहा था, अब इस टाइप से पिक्चर आएगी, ठीक है। अब always on display turn off करना है तो जहाँ से मैंने ऑन किया था वहाँ से आप ऑफ भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।